Hello everyone, I hope all of you are doing very well. आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे कि कब Theft Robbery बन जाता है एंड कब, अ, Robbery से DACOITY हो जाता है। तो section 390 of Indian Penal Code में Robbery के बारे में बताया गया है, जबकि section 391 of Indian Penal Code में DACOITY के बारे में बताया है। तो आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे कि चोरी से कैसे एक, एक सिंपल चोरी Robbery बन सकता है एंड Robbery सब्सिक्वेंटली DACOITY हो सकता है। तो इस वीडियो को आप एक बार फुल वॉच कर लीजिए। I am sure कि इस टॉपिक के रिगार्ड्स में अगर चाहे कैसा भी क्वेश्चन आए आप उसे ईजिली क्रैक कर पाइएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं कब Theft Robbery बन जाता है। देखिए, ऑलवेज रिमेंबर कि if the offender, अगर ऑफेंडर, देखिए in, in order to committing theft, चोरी करने के लिए, या फिर इन कमिटिंग Theft, चोरी करते समय, या फिर कैरिंग अवे द प्रॉपर्टी, चोरी किया हुआ जो सामान ले जाने के लिए, या फिर attempting to carry away the property, जो चोरी का सामान है उसको ले जाने का तैयारी करते समय, अगर जो ऑफेंडर है किसी को भी वॉलेंटरली कॉज और अटेम्प्ट टू कॉज, किसी को भी अगर वॉलेंटरली अटेम्प्ट करता है या फिर कोई कॉज कर देता है किस चीज़ का, हार्ट, डेथ और रॉन्गफुल, रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट, राइट, या फिर fear of instant death, hurt और रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट, तो वो क्या करता है, वो Robbery कमिट कर देता है। अब देखते हैं इसमें, ये तो समझ में आ गया in order to committing theft जो है, जो ऑफेंडर चोरी करते समय, चोरी करने के दौरान या चोरी करने के जो प्रॉपर्टी उसको ले जाते टाइम, या फिर वो जो प्रॉपर्टी है उसका ले जाने का प्रिपरेशन करते टाइम अगर किसी भी इंसान को मार देता है या फिर उसको हर्ट कर देता है या फिर रॉन्गफुल रिस्ट्रेन कर देता है, या फिर वो किसी इंसान को डर, डर पैदा, किसी इंसान के मन में डर पैदा करता है कि उससे उसको डेथ हो सकता है या फिर हर्ट हो सकता है या फिर रॉन्गफुल रिस्ट्रेन कर सकता है, तो क्या वो ऑफेंडर चोरी नहीं, वो ऑफेंडर Robbery कमिट कर देता है। क्लियर है? अब हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं in order to committing theft। मान लीजिए ए ने बी के घर पे चोरी करना है। अब ए गया बी के घर पे चोरी करने, बट उसको क्या घर के बाहर ही एक, अ, चौकीदार मिला या फिर नाइट गार्ड, एक पहरेदार मिला। तो ए ने क्या किया, उस पहरेदार को, मान लीजिए उसका नाम सी है, तो ए ने क्या किया, सी को रॉन्गफुली, रॉन्गफुल रिस्ट्रेन कर दिया, कहीं पे इसको बंद कर दिया। तो क्या in order to committing theft, अभी चोरी हुआ नहीं है, चोरी का, चोरी करने गया, अटेम्प्ट ही होगा अब, तो उसके पहले ही सी को यहाँ पे रॉन्गफुली रिस्ट्रेन कर दिया। तो यहाँ पे क्या हुआ, ए हैज़ कमिटेड Robbery. ये इसको, अ, रॉन्गफुली रिस्ट्रेन करके अगर यहाँ पे चोरी करता है तो क्या होगा, ए हैज़ कमिटेड Robbery. अब दूसरा एक एग्जाम्पल देखते हैं।
In committing theft, मान लीजिए ए गया बी के घर चोरी करने। अब चोरी करते टाइम ए ने क्या किया, बी को घर में रॉन्गफुली रिस्ट्रेन कर दिया या फिर उसको हर्ट किया, इसको मारपीट करके चोरी किया, तो क्या हुआ, A has committed robbery, right. और एक एग्जांपल देखते हैं, मान लीजिए ए गया बी के पास चोरी करने। अब ए ने क्या किया, at the time of committing theft या फिर चोरी करते दौरान क्या करता है, जो बी है, बी को या फिर इसके को इस इसका कोई भी रिलेटिव या जो भी है बी के साइड से, मान लीजिए किसी एक इंसान को वो रॉन्गफुली रिस्ट्रेन कर देता है, किसी एक कमरे में बंद कर देता है एंड Theft कर Theft कमिट करता है, तो क्या होगा, वो Theft नहीं होगा, वो Robbery बन जाएगा। या फिर ए अगर बी के पास जाता है चोरी करने, एट द टाइम उसने अगर किसी को हर्ट किया या फिर डेथ कॉज किया तो वो भी Robbery बन जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? अब देखते हैं Robbery कब डकैती बन जाता है। देखिए डकैती का कोई डेफिनेशन है नहीं, सिर्फ Robbery में बोला गया है जो ऑफेंडर है वो अगर फाइव और मोर, सिर्फ Robbery ही कमिट करने वाला अगर सिर्फ पाँच या पाँच से अधिक इंसान हो तो वो Robbery नहीं, वो डकैती बन जाता है। तो चोरी भी डकैती हो सकता है। किस तरह से, अगर चोरी करते टाइम जो ऑफेंडर है अगर पाँच हो और इनमें से कोई भी इंग्रेडिएंट फुलफिल, इनमें से कोई भी जो इंग्रेडिएंट्स है या फिर कोई भी इसमें से क्राइटेरिया अगर फुलफिल कर देता है तो वो क्या बन जाएगा, वो डकैती बन जाएगा। इसमें डकैती में सिर्फ ये मैटर करता है कि ऑफेंडर कितना है। अगर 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 फोर या फिर थ्री, टू या फिर वन, ये होने से क्या हो जाएगा, आपका Robbery होगा। बट यही अगर फाइव और मोर हो तो ये Robbery नहीं होगा, ये डकैती हो जाएगा। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। See you soon, have a great and wonderful time. Thank you so much.